नमस्कार दोस्तों, welcome to PK classes. दोस्तों, आरजीपीवी लेटेस्ट अपडेट में लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है जो कि हमारे छात्रों के ऑनलाइन एग्जाम से संबंधित है। तो दोस्तों, जैसे कि आपको मालूम है, आपके ऑनलाइन एग्जाम के दिशा निर्देश आरजीपीवी ने जारी कर दिए हैं। साथ ही दोस्तों, जैसे कि हम गूगल्स में या न्यूज़पेपर्स में देख रहे हैं तो डिफरेंट तरह की जो जानकारी है वो भी सामने निकल के आ रही है। तो दोस्तों, आज मैं आपको 24 दिसंबर को आए इस आर्टिकल्स के बारे में बताएंगे जो कि गूगल्स पे है, आपका बैतूल टास्क आब्लिक आरजीपीवी। ठीक है, तो आरजीपीवी एग्जाम न्यूज, विद्यार्थियों के लिए दिशा निर्देश जारी, नकल प्रकरण करना पड़ेगा भारी। मीन्स विद्यार्थियों के लिए दिशा निर्देश जारी, नकल करना पड़ेगा भारी। तो दोस्तों, जो भी छात्र PK classes में फर्स्ट टाइम है वो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें, जिससे आने वाला लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। आरजीपीवी एग्जाम न्यूज में राजीव गांधी प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय ने ऑनलाइन परीक्षा की सभी तैयारियां पूरी कर ली हैं। छात्रों के लिए गाइडलाइंस जारी कर दी गई है। किस तरह की गतिविधियां नकल व नकल की श्रेणी में आएंगी, यह नए सिरे से तय किया गया है। तो दोस्तों, जैसे कि आपको मालूम है, आरजीपीवी ने परीक्षा की तैयारी पूरी कर ली है, साथ ही आपके ऑनलाइन एग्जाम की गाइडलाइंस भी जारी कर दी गई है। अब किस तरह की गतिविधियां नकल व नकल की श्रेणी में आएंगी, इसको देखना बहुत जरूरी है। यह नए सिरे से तय किया गया है, इसलिए परीक्षा के लिए उपस्थित होने वाले छात्रों को दिशा निर्देशों को ध्यान से पढ़ना चाहिए। बैतूल टास्क आब्लिक राजीव गांधी प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय की ओर से बताया गया है। दोस्तों, बैतूल टास्क एक मीडिया न्यूज है, मीडिया न्यूज चैनल है, पेपर्स भी इसका चलता है। तो बैतूल टास्क आब्लिक राजीव गांधी प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय की ओर से बताया गया है कि सेमेस्टर फोर्थ से लेके एट्थ सेमेस्टर तक की परीक्षाएं ऑनलाइन आयोजित की जाएंगी। दोस्तों, जैसे कि इसमें छपा हुआ है, तो सेमेस्टर फोर्थ से लेके एट्थ सेमेस्टर तक की परीक्षाएं ऑनलाइन आयोजित की जाएंगी। परीक्षाएं 30 दिसंबर 2021 की तारीख से शुरू होंगी। छात्र किसी भी जगह से ऑनलाइन उपस्थित हो सकते हैं। इन सभी सुविधाओं के साथ साथ छात्रों को कुछ अन्य बातों का भी ध्यान रखना होगा। उनकी हर हरकत पर एक सॉफ्टवेयर कैमरे के जरिए नज़र रखी जाएगी। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के आधार पर यह अपने आप तय कर लेगा कि आपकी गतिविधियां संदिग्ध हैं या नहीं हैं। यदि वो गतिविधियों को संदिग्ध पाता है तो ऑटोमेटिक नकल प्रकरण दर्ज कर लेगा। मीन्स दोस्तों, यहाँ पे बात समझने वाली ये है कि आरजीपीवी इस बार ऑनलाइन एग्जाम में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद ले रही है। यह एक new technology, new developed software होता है जिसकी सहायता से अपने आप ऑटोमेटिक ही आपकी हरकतों से कौन किस तरह की एक्टिविटी कर रहा है उससे ऑटोमेटिक ही डिटेक्ट करेगा और डिटेक्ट करने के बाद आपका नकल प्रकरण बना सकता है। तो दोस्तों, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के आधार पर अपने आप तय कर लेगा कि आपकी गतिविधियां संदिग्ध हैं या नहीं हैं। यदि वो विद्यार्थियों को संदिग्ध पाता है तो ऑटोमेटिक नकल प्रकरण दर्ज कर लेगा। ये यहाँ पे आपको ध्यान देना होगा। आरजीपीवी सूत्रों ने बताया है कि सॉफ्टवेयर छात्रों को अलर्ट भी दिखाएगा। सॉफ्टवेयर यह नोट करेगा कि परीक्षा के दौरान छात्र कितनी बार अपनी सीट से उठ रहा है या संदिग्ध गतिविधियां कर रहा है। सॉफ्टवेयर हर संदिग्ध गतिविधि को कैप्चर करेगा। सॉफ्टवेयर की रिपोर्ट अनफेयर कमेटी को भेजी जाएगी, जो परीक्षाओं के दौरान नकल के मामलों पर नजर रखेगी। मीन्स जो सॉफ्टवेयर कैप्चर करेगा जो भी आपकी गतिविधियों को, वो एज ए नकल प्रकरण डिक्लेयर करेगा, बनाएगा। वो सारे सॉफ्टवेयर की पेपर होने के बाद आपकी एक कमेटी के पास जाएगी रिपोर्ट, और यह कमेटी आपकी परीक्षाओं के दौरान जो मामले पर नज़र रखती है उसके पास जाएगी, फिर वो डिसाइड करेगी। ओके, अगर कोई छात्र अपनी सीट से पाँच से ज़्यादा बार उठ खड़ा होता है तो उसके खिलाफ नकल का मामला दर्ज किया जाएगा। इससे अधिक होने पर उसकी परीक्षा रद्द कर दी जाएगी। तो दोस्तों, ऑनलाइन परीक्षा में वेबकैम का प्रयोग किया जाएगा। आरजीपीवी इस कैमरे से छात्रों की निगरानी करेगा। यहाँ तक कि आरजीपीवी अधिकारी भी छात्र की हर हरकत पर नज़र रखेंगे। इधर आरजीपीवी की प्रैक्टिकल परीक्षाएं भी 20 जनवरी से शुरू होंगी, जो 29 जनवरी तक चलेंगी। इन परीक्षाओं में नब्बे हजार छात्र शामिल होंगे। ऑनलाइन परीक्षा में बहुविकल्पीय पैटर्न पर 60 प्रश्न पूछे जाएंगे। तो दोस्तों, ये आरजीपीवी से लेटेस्ट जो आर्टिकल्स है, जो कि एक इंटरव्यू में आरजीपीवी एंड बैतूल टैक्स पे मदद से यह बताया गया है कि आप लोगों के जो ऑनलाइन एग्जाम है उसमें थोड़ा सा आप लोग केयरफुली ध्यान रखें कि कुछ तरह की कुछ अननेसेसरी एक्टिविटी ना करें जिससे आप लोगों को कोई भी जोखिम उठाना पड़े। तो दोस्तों, आप अपना ध्यान रखें, एग्जाम की तैयारी करें और अच्छे से एग्जाम दें। Best of luck, thank you.